इस चैनल पर उपस्थित सभी विद्वान सब्सक्राइबर बंधुओं, श्रोताओं और भक्तों, आप सभी का YouTube channel Adbhut shabd baan पर एक बार फिर से हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। भक्तों, जैसा कि आप जानते हैं, मैं आपको प्रतिदिन एक रहस्यात्मक वीडियो लेकर के उपस्थित होता हूं और आज भी मैं एक रहस्यमयी वीडियो के साथ उपस्थित हुआ हूं। आज के वीडियो में मैं बताऊंगा आपको कि ऐसी कौन सी दुल्हन थी जो अपने दूल्हे अर्थात अपने पति से कई युगों बड़ी थी। और इस प्रश्न के लिए हमारे पास जो कमेंट आया है वह आया है YouTube channel किंग स्टोरी से। और किंग स्टोरी लिखते हैं, गुरुजी प्रणाम। गुरुजी एक paheli का अर्थ बताने का कष्ट करें। और वो paheli लिख रहे हैं, हे विधना कैसी गढ़ी, दूल्हा से दुल्हन युगों बड़ी। और नीचे लिखते हैं, किसकी दुल्हन दूल्हा से युगों बड़ी थी। तो भक्तों आइए सीधे चलते हैं अपने वीडियोस पर और जानते हैं कि किसकी पत्नी, किसकी दुल्हन उसे एक युग या कई युगों बड़ी थी। तो भक्तों ज्यादा समय वेस्ट ना करते हुए सीधे अपने वीडियोस पर चलते हैं। सृष्टि के प्रारंभ में महाराज मनु की एक पुत्री थी जिसका नाम था ज्योतिष्मती। ज्योतिष्मती बड़ी ही सुशील, रूपवान और गुणवान कन्या थी। जब महाराज मनु ने अपनी कन्या ज्योतिष्मती से पूछा कि हे पुत्री, तुम्हें कैसा वर चाहिए, तो उस पुत्री ने, ज्योतिष्मती ने अपने पिता से कहा, जो इस संसार में सबसे बलवान हो। तो इसके लिए किसी ने वरुण देव को बलवान बताया, किसी ने इंद्र को बलवान बताया, किसी ने पर्वतों को, किसी ने पृथ्वी को, इस तरीके से एक दूसरे को बलवान बताने लगे। परंतु जब अंत में निर्णय हुआ तो सभी ने सर्वसम्मति से भगवान शेषनाग को सबसे बलवान बताया। और इसके लिए ज्योतिष्मती ने ब्रह्मदेव की आराधना आरंभ कर दी। जब उनकी तपस्या पूर्ण हुई और ब्रह्मदेव प्रकट हुए तो उन्होंने कहा, हे पुत्री वर मांगो। तो ज्योतिष्मती कहने लगी कि प्रभु, मेरी शादी भगवान शेषनाग के साथ होनी चाहिए। तो इस पर ब्रह्मदेव ने कहा, तो ब्रह्मदेव ज्योतिष्मती से बोले कि हे पुत्री, तुम्हें दो युगों का इंतजार करना पड़ेगा और द्वापर युग में जब भगवान शेष बलदाऊ के रूप में अवतरित होंगे तब जाकर के तुम्हारी शादी भगवान शेष के साथ हो सकती है। इतना वरदान देकर के ब्रह्मदेव अंतर्ध्यान हो जाते हैं और वह पुत्री ज्योतिष्मती भी अपने प्राण त्याग देती है। भक्तों, कुछ समय के पश्चात वह ज्योतिष्मती कुश स्थली के राजा सरियाती वंश के परम प्रतापी महान शासक रैवतक के यहां जन्मी और उसका नाम रेवती हुआ। रेवती भी अपने आप में गुणवान, सुंदर और रूपमती थी। सभी गुणों से संपन्न वह स्वतः भी इसी तरीके की शर्त रखने लगी। उन्होंने महाराज रैवतक से यही शर्त रखी कि मुझे इस सृष्टि के सबसे शक्तिशाली पुरुष के साथ शादी करनी है। जब इसका फैसला महाराज रैवतक नहीं कर पाए कि इस सृष्टि का सर्वाधिक शक्तिशाली पुरुष कौन है, तो रैवतक महाराज अपनी पुत्री रेवती को लेकर के ब्रह्मदेव के पास गए। उस समय वेदों का गुणगान चल रहा था। ब्रह्मदेव एक सभा में विराजमान थे और राजा रैवतक जब सूर्या सूर्योदय हुआ था उसी समय, अर्थात सतयुग था, उसी समय ब्रह्मलोक में चले गए। आपको यह ज्ञात होगा कि ब्रह्मा के एक दिन में मृतलोक के चारों युग व्यतीत हो जाते हैं, सतयुग, द्वाप, त्रेता, द्वापर और कलयुग। तो भक्तों, जब वह पहुंचा था तो सतयुग था, यानी सुबह का समय था, और उन वेदों के गुणगान को सुनने में धीरे धीरे समय व्यतीत होता गया और ब्रह्मदेव को भी इसका पता नहीं चला। जब वेदों का गुणगान समाप्त हुआ और ब्रह्मदेव ने महाराज रैवतक से पूछा कि हे राजन, आपका ब्रह्मलोक में कैसे आना हुआ? तो रैवतक बोले, हे ब्रह्मदेव, मेरी इस सुशील और सुंदर रूपमती कन्या के लिए मुझे इस सृष्टि के सबसे बलवान पुरुष की आवश्यकता है। मैं उसी के साथ इस पुत्री की शादी करना चाहता हूं। ब्रह्मदेव रैवतक की बात सुनकर के चिंता में पड़ गए और बोले, महाराज रैवतक, आप जिन नरेशों की बात कर रहे हैं उनमें से तो क्या उनका कोई वंशज भी इस समय पृथ्वी पर नहीं है, उनके नाती पोता भी इस समय पृथ्वी पर नहीं है। महाराज रैवतक बोले, क्यों प्रभु? कि आपको पता होगा इस समय दो युग व्यतीत हो चुके हैं, सतयुग और त्रेता निकल चुके हैं। रैवतक घबरा गई। ब्रह्मदेव बोले, घबराने की कोई बात नहीं है, तुमने अपनी पुत्री के लिए सर्वाधिक सबसे शक्तिशाली वर मांगा था और मैंने भी तुम्हें, तुम्हारी पुत्री को यही वरदान दिया था कि द्वापर युग में बलदाऊ तुम्हारी पुत्री का वर्ण करेंगे।
तो हे रेवतक, तुम इस समय द्वारका चले जाइए और जहां भगवान श्री हरि विष्णु ने कृष्ण के रूप में अवतार धारण कर रखा है और भगवान शेष ने बलदाऊ के रूप में अवतार धारण कर रखा है, वह तुम्हारी प्रार्थना अवश्य स्वीकार करेंगे। तो इतना सुनकर के महाराज रैवतक ब्रह्मलोक से चल देते हैं और मृतलोक में जब वो आते हैं भगवान श्री कृष्ण के पास और उनसे करते हैं अपनी पुत्री का विवाह करने का आग्रह, तो भगवान श्री कृष्ण बलदाऊ के साथ रेवती के विवाह को स्वीकार कर लेते हैं। परंतु आपको एक बात बताऊं कि जो सतयुग में आदमी पैदा हुए, मनुष्य पैदा हुए, उस समय उनकी जो लंबाई थी उसे 21 या 22 हाथ बताते हैं। त्रेता युग में 14 हाथ बताते हैं और द्वापर युग में 7 हाथ बताते हैं और कलयुग में 3.5 हाथ बताते हैं। तो जिस समय रेवती पैदा हुई थी वह 22 या 21 हाथ की थी। भक्तों, इतनी बड़ी लंबी कन्या थी और 7 हाथ अर्थात द्वापर युग का वर था बलदाऊ। वह दोनों भगवान श्री कृष्ण और बलदाऊ ने विचार विमर्श किया कि महाराज रैवतक का प्रस्ताव स्वीकार किया जाए या नहीं। तो भगवान श्री कृष्ण ने उनका प्रस्ताव स्वीकार कर लिया और उनकी उस कन्या रेवती का विवाह बड़े धूमधाम के साथ भगवान ने श्री बलदाऊ जी के साथ संपन्न करा दिया। भक्तों, उस कन्या का वर्ण करके जब भगवान श्री कृष्ण और बलदाऊ जी द्वारका पधारे तो ध्यान से सुनिए, यहां भी एक विचित्र घटना घटित होती है और एक नई सामाजिक परंपरा का उदय भी होता है। रेवती बलदाऊ जी से 2 युग बड़ी थी, इसलिए उसकी लंबाई भी बलदाऊ जी से बहुत ज्यादा बड़ी थी। जो उनके किले थे, उनके दरवाजे थे, वो रेवती के लिए छोटे पड़ गए। तो भगवान श्री कृष्ण कहने लगे कि दाऊ भैया, हमें इनके लिए अलग महल बनवाना पड़ेगा। तो बलदाऊ जी भी श्री शेषनाग जी के अवतार थे, उन्होंने विचार विमर्श किया और भगवान श्री कृष्ण से बोले कि प्रभु, मैं इसे द्वापर युग तक ला सकता हूं। और उन्होंने अपने हल मूसल का प्रयोग किया और रेवती के शरीर को खींच करके छोटा कर दिया, 2 युग कम कर दिया और उनकी लंबाई द्वापर युग के समान हो गई और वो बलदाऊ के बराबर लंबाई की रह गई। भक्तों, यहां से एक सामाजिक परंपरा का उदय हुआ। आपने देखा होगा, जब शादी करके लाते हैं, नई दुल्हन आती है, तो उस समय दरवाजे पर पहुंचते समय भी जुआ मूसर किए जाते हैं। हमारी इस परंपरा में जुआ मूसल का रहस्य क्या होता है कि पत्नी कभी भी पति से ज्यादा बड़ी ना रहे, इसलिए उस पर हल और जुए का वजन रख दिया जाता है।
तो यही सामाजिक परंपरा का उदय भगवान श्री कृष्ण के द्वारा और बलदाऊ जी के द्वारा द्वापर युग में किया गया, जो आज भी हमारे सभी समाजों में, हमारे हिंदू धर्म में प्रचलित है, जुआ मूसल करना। तो भक्तों, इस प्रकार से बलदाऊ जी ने रेवती का वर्ण किया, जो दो युग बड़ी थी और उनका शरीर बाईस हाथ का बाईस हाथ लंबाई का था और बलदाऊ जी सात हाथ लंबाई के थे, तो उसे खींच करके सात हाथ का कर दिया और उनका विवाह बड़े धूमधाम के साथ संपन्न हुआ। भक्तों, जो किंग स्टोरी यूट्यूब चैनल वालों ने हमसे प्रश्न पूछा है कि हे विधना कैसी गढ़ी, अर्थात हे विधाता तुमने ये कैसी विचित्र लीला रची है कि दूल्हे से जो दुल्हन है वो एक युग कई युगों बड़ी है। तो भाई आपके प्रश्न का जवाब हमने प्रस्तुत कर दिया है। यदि आपको जवाब पसंद आया हो, जवाब सही लगा हो, तो किंग स्टोरी यूट्यूब चैनल से मैं अनुग्रह करूंगा, निवेदन करूंगा कि वो कमेंट जरूर करें। इसी के साथ हमारा ये वीडियो संपन्न होता है, नहीं तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।